हलो मेरा नम वियारम है मैं अपना राशन कार्ट बनवाने के लिए गया था और मेरे से दो हजार रुपे की रिश्वत मांग रहे हैं अप रिश्वत बागे जारी है भारत मतकी इंकलाब इंकलाब वंड़े वंड़े आज एंटी करप्शन हेल्प लाइन 1031 इसको लाँच करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है पिछले साल हमारी 49 दिन सरकार चली थी जैसे ही हमारी सरकार बनी हम लोगों ने ये टेलिफोन लाइन लॉंच की थी इस बार इसका दुबारा लॉंच किया जा रहा है अब अगर दिल्ली के अंदर आप से कोई रिश्वत मांगे किसी काम करने का तो आप उसको मना मत करना अपनी जेब में हाथ जालना अपना मुबाइल फोन रेकॉर्डिंग पे लगा लेना और जब वो रिश्वत मांग रहा है उसकी आवाज रेकॉर्ड कर लेना उस अवाज को हमें लाके देना हम उसको ट्रैप करेंगे उसको रंगे हाथों पकड़ेंगे और उसको जेल भेजेंगे जनता ने हमें इतना बड़ा भहुमत क्यों दिया केवल एक ही कारने जी पिछली बार जो हमारी 49 दिन की सरकार थी उस 49 दिन की सरकार में जनता ने जो काम हमारा देखा उसके बाद से जनता ने ठान लिया कि इन लोगों को वापस लाना है हमें वो ही 49 दिन की सरकार दुबारा चाहिए मैं रोज सवेरे सैर करने के लिए जाता हूँ खूब जनता मिलती है पिछले तीन दिन से जो मेर को मिलता है वो हाथ हिला के कहता है बाई साब बिजली का बिल आ गया बाई साब बिजली का बिल कम हो गया अब आपके पानी के बिल भी आने वाले हैं और बहुत सारे लोगों के जीरों बिल आने वाले हैं तो जो दो बड़े-बड़े काम थे वो कर दिये हम जो कहते हैं वो करते हैं भाई सब हम जुमले नहीं खेलते अब तीसरा बड़ा काम करना है और वो है दिल्ली से भरष्टाचार दूर करना है आज हम दिल्ली के अंदर करप्शन की वो ही टेलिफोन लाइन शुरू कर रहे है जो हम लोगों ने पिछले साल उननचास दिन की सरकार में की थी पहले हमारे अंदर जनून था अन्ना अंदोलन के समय जनून था कि भरष्टाचार मुक्त भारत लेके रहना है लेकिन उस उननचास दिन की सरकार के बाद आज हमारे अंदर कॉन्फिडेंस है कि भारत को भरष्टाचार मुक्त हम कर सकते हैं